नारा था 65 पार लेकिन हो गया बंटाधार जारकंड में पिछली बार 37 सीटे जीत कर आसू पार्टी के साथ सरकार बनाने वाली बीजेपी इस बार 30 से कम सीटों पर सिमट गई है पहली नेजर में लग सकता है कि ये तो सर्फ एक राज्य का मामला है लेकिन सच्चाई ये है कि ये हार एक कड़ी है जो शुरू कहीं और से हुई थी और शायद खत्म कहीं और होगी इस हार का बोज इतना बड़ा है कि बीजेपी के लिए उठाना मुश्किल हो सकता है दाओ पर एक राज्य की सरकार ही नहीं बीजेपी की पूरी की पूरी चुनावी रणनीती है जरकलपना कीजिए जिस देश में विपक्ष का कोई नाम लेवा नहीं है जिसकी खबरें सुर्खिया नहीं बनती जिसके नेता टीवी चैनलों से पलायन करने पर मजबूर कर दिये गए है उस विपक्ष को जारखंड में प्रचंड जीत मिली है 80 सदस्यों वाले जारखंड विधानसबा में राज में भहुमत के लिए 41 सीटे चाहिए लेकिन जारखंड मुक्ति मोर्चा, कॉंग्रेस, RJD के गडबंधन को इससे कहीं जादा सीटे मिल गई तो लग रहा है कि ये विपक्ष की बड़ी जीत के बजाए BJP की बड़ी हार है उसकी नीतियों की हार है, उसकी रण नीतियों की हार है और सबसे बड़ी बात ये है कि जारखंड का चुनाव उस संक्रमन काल में हुआ है जिसके पहले हरियाना और महराश के चुनाव थें और बाद में अब दिल्ली, बंगाल और बिहार में चुनाव है ऐसे में बीजेपी के सामने सबसे बड़ी समस्या ये है कि उसके परखे हुए जो तीर जारखंड में फुस हो गए, वो आगे नाकाम तो नहीं हो जाएंगे आप पुरे चुनाव प्रचार में पीम मोधी, ग्रीमंत्री अमिश्या और राजना सिंग की रैलियां याद कर लीजे हर रैली में हिंदुत्व के एजिंडे का जोड था, राश्ट्रवात का शोड था रैली दर रैली ये बात कही गई कि हमने मंदिर के काम को मुकाम तक पहुचा दिया, ये हुंकार भरा गया कि अब C.A. लाएं है, NRC भी लाएंगे गुसपेटियों को देश ते निकालना होगा, कश्मीर में दिखाए गए आर्टिकल 370 नाम के शोडरे का जिक्र था उससे पहले तीन तलाग पर नया कानून था, लेकिन लग रहा है कि इनमें से बीजेपी का कोई तीर निशाने पर नहीं लगा इसी तरह धुरूवी करण का एक और जाचा परखा नुसका भी काम ना आया रुजहान बताते हैं कि आदिवासी और मुसल्मानों ने बीजेपी से मुन मोल लिया है राज के आदिवासी जल, जमीन, जंगल पर अपना हक मांग रहे थे सम्विधान ने आदिवासी बहुल शेतरों को जो अधिकार दिये हैं आदिवासी वो हक मांग रहे थे लेकिन आपने दिया क्या आपने राची के करीब खुटी में 10,000 आदिवासी को पत्थल गड़ी के लिए देश द्रोही करार दे दिया केस दर्च करा दिया बिर्समुंडा की प्रतिमा खंडिट की गई तो आदिवासी आग बबूला हुए नतीजा सामने हैं आदिवासी गैर आदिवासी के बीच धुरुवी करण की कोशिश फेल हो गई महराश में भी माराठाओं के खिलाफ गैर माराठाओं को एकजूट करने की नीती फेल हो चुकी है इससे पहले हरियाना में भी जाट नौन जाट के बीच लडाई में हार मिल चुकी है तो जारखंड की हार इसलिए बड़ी है क्योंकि बीच पी को अब आगे आने वाले चुनाओं में रास्ट्रवा, धेंदुत्व और जाती आधार पर धुरुवी करण की रणनीती से परे कुछ और नीती अपनानी होगी लेकिन बड़ी दिक्कत है कि ये रणनीती क्या है पता ही नहीं अब बात जरा मोधी फैक की कर लेते हैं चुनाओं कहीं भी हो बीजेपी की सरकारों और लोकल सरदारों को मोधी शाह का सहरा रहता था जारखन चुनाओं के लिए मोधी शाह की नौनो रहलिया हुई पीए मोधी ने अपनी नौ रहलियों में 33 विधानसवा शेतरों को टार्गेट किया वहीं अमिशा ने अपनी रहलियों में 27 विधानसवा सीटों को कवर किया इसके अलावा राजनस सेंग और योगी आदित नाथ ने भी रहलिया की लेकिन बीजेपी को 30 सीटे भी नहीं मिल सकी संदेश क्या है? संदेश ये है मोधी जी का चहरा दिखा दिखा कर आप लोकल चुनाओं कब तक जीतेंगे? महराष्ट में 25 सरकार के खिलाब गुस्सा था मोधी का चहरा काम नहीं आया हर्याना में खटर सरकार के खिलाब नाराजगी थी मोधी के नाम पर बहुमत वाली जीत न मिली अब जार्खंड के रगुवदास सरकार के खिलाब गुस्सा था नतीजा सामने था तो बीजेपी के तरकश का ये तीर भी बेकार साबित होता नज़रा रहा है कोई हैरानी की बात नहीं है कि CM रगवरदास समेत बीजेपी के चार मंत्री चुनाव हर गए है अब बात दल बदलूओं की करनाटक महराश से लेकर जारकंड तक में बीजेपी की एक रणीती ये रही है कि दल बदलूओं के सहरे चुनाव जीत लिया जाए करनाटक में जोड तोड और कानूनी लडाई के बाद ये कारगर साबित हुआ था लेकिन महराश में ये टोटका फेल दिखा था महराश में चंदरकान पार्टिल और उदयन राज भोसले जैसे दल बदलून बीजेपी के काम नहीं आ सके थे जारकंड में कई दिगज निताओं ने एन चुनाओं के वक्त पार्टी बदल दी लेकिन अपनी नई पार्टी को क्या ताकत देते खुद ही हार गये अब कुल मिलाकर बात साफ है मंदिर पर कम और मंदिर पर जादा धान दीजे सरकार प्याज पर पॉलिटिक्स नहीं हो रही है क्योंकि प्याज के सालन की याद किसे है जब रोटी पर ही बात बनवाई है नागरिकता किसे मिले, इस पर कम ध्यान दीजे, नागरिक कैसे जी रहे हैं, इस पर ज़ादा ध्यान दीजे राश्टवास से ज़ादा राश्ट के लोगों की चिंदा जरूरी है समाज के एक बड़े वर्क को ठेंगा दिखा कर जीत नहीं मिल सकती है सबका साथ, सबका विकासी सई लाइन है, इसे छोड़िये मत शेतरी पार्टियां लोकल मुद्दो को पकड़ें, लोकल चुनाओं में यही काम आएंगे जीत मिली है तो काम कीजिए, रोजगार लाइए, तरक्की लाइए क्योंकि यह चुनाओं आखरी चुनाओं नहीं है और विपक्ष, खासकर कॉंग्रेस यह समझे कि बिना मेहनत उसे वोटर बुला रहा है तो जम कर मेहनत करें क्योंकि जनता मौका दे रही है अनादर मत कीजिए, सिर्फ ट्विटर पर पॉलिटिक्स से काम नहीं चलेगा